स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। कोविड 19 वेरिएंट के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसके नए वेरिएंट का नाम फ्लर्ट रखा गया है। दो, यह ओमिक्रोन की J N dot one family से संबंधित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। बता दें कि दिए गए दोनों कथन सही है, इसलिए विकल्प डी सही है। अगला प्रश्न है, कच्छ अजरक के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह असम का एक पारंपरिक कपड़ा शिल्प है। दो, अजरक शब्द अरबी शब्द के अजरक से लिया गया है। तीन, यह शिल्प चार हज़ार से अधिक वर्षों से कायम है। उपर्युक्त कथनों में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि कच्छ अजरक गुजरात का एक पारंपरिक कपड़ा शिल्प है, इसलिए कथन एक गलत है। अगला प्रश्न है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे रिपोर्ट सैन फ्रंटियर्स द्वारा प्रकाशित किया जाता है। दो, सूचकांक में नॉर्वे शीर्ष स्थान पर है। तीन, इसमें भारत की रैंक एक सौ इकसठ है। उपर्युक्त कथनों में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत की रैंक एक सौ उनसठ है, इसलिए कथन तीन गलत है। अगला प्रश्न है U A V F W D दो सौ बी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे मेल मानव रहित लड़ाकू हवाई वाहन के रूप में वर्गीकृत किया गया है। दो, इसका विकास फ्लाइंग वेज डिफेंस द्वारा किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, बैटलिप्स चंद्रायनी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह टार्डिगेट्स की एक प्रजाति है। दो, इसकी खोज केरल में हुई है। तीन, इसका नाम चंद्रयान तीन मिशन के नाम पर रखा गया है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। बता दें कि बैटलिप्स चंद्रायनी की खोज तमिलनाडु में की गई थी, इसलिए कथन दो गलत है। अगला प्रश्न है, सी टू नाइन फाइव विमान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह विमान सभी मौसम की परिस्थितियों में बहुउद्देशीय संचालन कर सकता है। दो, ये शॉर्ट टेक ऑफ और लैंडिंग करने में सक्षम नहीं है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक।
बता दें कि सी टू नाइन फाइव विमान शॉर्ट टेक ऑफ लैंडिंग करने में सक्षम है, इसलिए कथन दो गलत है। अगला प्रश्न है, M T B V A C के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह टीबी वैक्सीन है। दो, इस परीक्षण को जैव प्रौद्योगिकी कंपनी बायोफ्रेबी के सहयोग से शुरू किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, वेस्ट नाइल बुखार के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह क्यूलेक्स प्रजाति के मच्छरों द्वारा फैलता है। दो, पहली बार इसकी खोज युगांडा में हुई थी। तीन, वर्तमान में इसके लिए कोई दवा या टीका उपलब्ध नहीं है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। अगला प्रश्न है, भारत में तंबाकू उत्पादन के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, तंबाकू उष्णकटिबंधीय मूल का है, लेकिन उष्णकटिबंधीय, उपोष्णकटिबंधीय और समशीतोष्ण जलवायु में भी पनपता है। दो, भारत विश्व भर में तंबाकू का सबसे बड़ा उपभोक्ता है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए केवल एक। बता दें कि भारत विश्व भर में तंबाकू का तीसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश और दूसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता है, इसलिए कथन दो गलत है। अगला प्रश्न है, प्लेट्रू कैंपेन निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ए अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद, B federation international de football association, C Bharat की राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी, डी भारतीय ओलंपिक संघ। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी भारत की राष्ट्रीय डोपिंग रोधी एजेंसी। अगला प्रश्न है, आक्रामक विदेशी प्रजातियों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इन जीवों को उनकी मूल सीमा के बाहर के क्षेत्रों या पारिस्थितिकी तंत्रों में लाया जाता है तथा आत्मनिर्भर जनसंख्या की स्थापना की जाती है। दो, लेंटाना कैमारा तथा Prosopis juliflora Nilgiri biosphere reserve में पाए जाने वाले कुछ आक्रामक विदेशी प्रजातियां हैं। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी एक और दो दोनों। अगला प्रश्न है, लिक्विड नैनो यूरिया के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे पारंपरिक यूरिया की आवश्यकता को कम से कम 50% कम करने के लिए विकसित किया गया है। दो, इसे सबसे पहले वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद यानी सी एस I R द्वारा विकसित किया गया था। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो।
इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए, केवल एक। बता दें कि लिक्विड नैनो यूरिया को पहली बार जून 2021 में भारतीय किसान उर्वरक सहकारी लिमिटेड यानी IFFCO द्वारा विकसित किया गया था। अतः कथन दो सही नहीं है। अगला प्रश्न है, विश्व थैलेसीमिया दिवस के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, आठ मई को दुनिया भर में विश्व थैलेसीमिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। दो, इस दिवस का उद्देश्य हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाले आनुवांशिक रोग थैलेसीमिया के बारे में जागरूकता बढ़ाना है। उपरोक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। जीएसटी एटी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसके पहले अध्यक्ष के रूप में संजय कुमार मिश्रा को चुना गया है। दो, इसे केंद्रीय माल एवं सेवा कर अधिनियम 2016 के अंतर्गत स्थापित किया गया है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी ना तो एक और ना ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। Dear व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।